Hello everyone, welcome to Knowledge Mall और आज की जो वीडियो है वो है बिहार दरोगा एसाइं मेंस के लिए आज से सिट स्टार्ट हो रहा है प्रेक्टिस सिट तो फटाफट से जुड़ जाएए जितने भी स्टूडेंट है जो भी नहीं जुड़े है तो फटाफट से ध्यान दीजे और हर दरोगा मेंस के लिए प्रेक्टिस सेट मिलता रहेगा तो फिलाल चलिए लगाता है आज का पच्चास कोशन का प्रेक्टिस सेट कोशन है पहला कि भारत का चालीसवां अंतररास्टिय व्यापार मेला IITF किस सहर में नवंबर 2020 में संपन हुआ आंसर है आप्सन एक नई दिल्ली में केंद्रिय वानीज और उद्योग मंतरी प्यूस गोयल ने दिल्ली के प्रगती मैदान में भारत अंतररास्टिय व्यापार मेला 2020 के चालीसमे संस्करन का उदगाटन किया या भारत व्यापार समवर्धन संगठन द्वारा आत्म निर्वर भारत के लिए विशय के साथ और वोकल फोर लोकल के विचार को और बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था निमलिखित में से किसकी उपस्तिती के कारण गोल्डन राइस का रंग सुनहरा पीला होता है आंसर है ओप्सन डी बीटा कैरोटीन की उपस्तिती के कारण सुनहरा चावल में प्रचूर मात्रा में विटामिंग ए होता है निमलिखित में से भारती समविधान का कौनसा अनुच्छेद आकस्मिक्ता निधी से संबंधित है आंसर है ओप्सन C अनुच्छेद 266 निमलिखित में से कौन वायू प्रदूशन का सूचक है आंसर है ओप्सन B लाइकेन मंकी मार्क सबदावली का उप्योग होता है आंसर है ओप्सन A कुस्ती के लिए किस समविधानिक संसोधन अधिनियम द्वारा सिक्किम को भारती संग में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था आंसर है इसका ओप्सन B 36 समविधान संसोधन द्वारा इस संसोधन द्वारा सिक्किम को भारत के साथ मिला लिया गया और उसे भारत का 22 वा राज बनाया गया अकसाई चीन किस राज में इस्थित है? आंसर है ओप्सन D लद्दाख में कौन सी समीती अर्धन्याईक प्रकिर्ती की होती है? आंसर है ओप्सन B विशेसाधिकार समीती इस समीती का कार्य अर्धन्याईक प्रकिर्ती का होता है यह सदन और इसके सदस्यों के विशेसाधिकार हनन संबंदी मामलों की जाच करती है पुस्तक लीलावती के लेखक कौन है? आंसर है ओप्सन B भासकराचारिय सेक हैंड ग्रीप सब्द किस खेल से संबंधित है आंसर है option C, table tennis से western ग्रीप या फिर सेक हैंड ग्रीप ये table tennis के खेल में racket को पकड़ने का एक तरीका होता है नाइलोन 66 के निर्मान में किस acid का परियोग किया जाता है आंसर है option B, adipic acid का नाइलोन 66 के निर्मान में adipic acid और hexamethylene diamine को संगनीद कर बनाया जाता है मानो विकास सूचकांग पहली बार का प्रकाशित हुआ था आंसर है option A, 1990 में मानो विकास सूचकांग पहली बार सन्युक रास्ट विकास कारेकरम युनिके UNDP के द्वारा 1990 में प्रकासित किया गया ब्लू फ्लैग किसके द्वारा समुद्र तटों को प्रदान की गई विस्वस्तर पर मान्यता प्राप्त एको लेड़ प्रमानन है आंसर है option A, Denmark के द्वारा, Blue Flag Eco Label प्रमानन है जो Foundation for Environment Education Denmark द्वारा समुद्र तटों को प्रदान किया जाता है या पानी की गुनवत्ता, परियावरन सिक्षा, संरक्षन और सुरक्षा और सेवाओं पर आधारित है निमलिखित में से कौन सी टेनीस परतियोगिता Grand Slam नहीं है आंसर है option C, Swedish Open टेनीस की चार Grand Slam टोर्णामेंट आयोजित की जाती है Australian Open ये जनवरी के मद्ध में, French Open मई-June में, Wimbledon ये June-July में और US Open ये अगस सितंबर में, Swedish Open Grand Slam परतियोगिता का भाग नहीं आता कुंजरू समीती की अस्थापना कब की गई थी? आंसर है option B, 1959 में, 1959 में भार सरकार ने डॉक्टर हिरदयनात कुंजरू की अधक्षता में एक समीती की अस्थापना की, इसमें सरकार को सारीरिक सिक्षा, मनुरंजन व विद्यार्थी अनुशासन सद्रिश विशेओं का सुजाव देना था महिलाओं के लिए जैबलीन का भार होता है आंसर है option A, 600 ग्राम ओलंपिक गेम्स के नियमों के अनुसार पुरूस भाला फेक परतियोगिता में भाले की लंबाई 2.6 से 2.7 मीटर के बीच होती है इसका वजन 800 ग्राम होता है जबकि महिलाओं के लिए भाले क्या वजन जो होता है वह 600 ग्राम और इसकी लंबाई 2.2 से 2.3 मीटर होती है निमलिखित में से कौन सा भारतिय अर्थवस्था में सरवादिक सरम अवसोधक छेत्र है आंसर है option A, प्रात्मिक छेत्र प्रात्मिक छेत्र के अंतरगत क्रिशी, पसुपालन, व्रिक्ष रोपन एवं मचली पालन सामील है भारत में कौन जन संख्या का 65 प्रतिशत भाग केवल क्रिशी कारी करता है द्वितिय केवं 33 चेत्रों में कारीरत लोगों की संख्या का अनुपात 13 तथा 20 प्रतिशत है भारतिय कोविड-19 वैक्षीन, कोविशील्ट और कोवैक्षीन को संग्रहित करने के लिए आवश्यक्ता पारस है आंसर है ओप्सन C, 2 डिग्री से 8 डिग्री सेल्सियस परमानू नाभिक के अव्यव है आंसर है ओप्सन B, प्रोटोन और नियोट्रोन परमानू के केंद्र में एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटोन तथा नियोट्रोन इस्थित होता है इलक्ट्रोन नाभिक के चारो और एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है निमलिखित तत्वों में से कौन सरवाधिक योगिक निर्मान करता है? आंसर है ओप्सन B, कारबन आयोडीन यूग्त हार्मोन्स है आंसर है ओप्सन A, थायरोक्षीन थायरोट ग्रंथी मनुष्य की गर्दन के भाग में स्वसन नली के दोनों ओर तथा स्वर्टंत्र के जोड के अधर तल पर इस्तित होती है इससे थायरोक्षीन हार्मोन स्रावित होता है जिसमें 65 प्रतिशत भाग आयोडीन होता है निम्न में से कौन एक रीट न्यायले में कार्यवाही लंबित होने की दसा में लागू की जाती है आंसर है option C प्रतिशेद प्रतिशेद रीट न्यायले में कार्यवाही लंबित करने की दसा में लागू की जाती है जब नीचला न्यायाले अपने अधिकार छेतर से बाहर किसी विश्य पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायाले प्रतिशेद रीट जारी करके मामला को अपने पास मंगा लेता है भारत के सम्विधान में केंद्र और राजियों के बीच किया गया सक्तियों का विभाजन इन में से किसमे उलेखित योजणा पर आधारित है आंसर है option D भारत सरकार अधिनियम 1935 भारत के समविधान में केंद्र और राज्यों के मद्ध सक्तियों का विभाजन भारत साशन अधिनियम 1935 में उलेखित योजना पर आधारित था इस अधिनियम की सात्वी अनुसूची में संगिय राज और समवर्ती सूची में विशेयों का विभाजन किया गया था इसके अतिरीक्त प्रांतों में द्वैत साशन समाप्त कर केंद्र में द्वैत साशन को लागू किया गया था वित्य विध्यक के बारे में विशे सुपबंद किस अनुच्छेद के अंतरगत किया गया है? आंसर है ओप्सन A. अनुच्छेद 117 भारत के राष्टपती अपनी सक्तियों का परियोग करते हैं आंसर है ओप्सन D. सीधे अथवा अपने अधिनस्त अधिकारियों के द्वारा निमलिखित में से राष्टपती किसकी नियुक्ती करता है? आंसर है ओप्सन D. उप्रोक्त सभी की भारत के महानियावादी, नियंतरक एवं महालेखा परिक्षक और एक राज्यकार राजपती इन सभी की नियुक्ती राष्टपती के द्वारा की जाती है राष्टपती सम्विधान के अनुछेद 76 के अनुसार भारत का महानियावादी, अनुछेद 48 के अनुसार नियंतरक एवं महालेखा परिक्षक तथा अनुछेद 155 के अनुसार राज्यों के राजपाल की नियुक्ती करता है भारत के निमलिखित राज्यों में से किसने असौरी किसके तीन तरफ अंतरराष्टिय सीमाएं हैं आंसर है ओप्सन C, त्रिपुरा, त्रिपुरा तीनों तरफ से बांगलादेश की अंतरराष्टिय सीमा से गिरा हुआ है निमलिखित में से कौन सम्मीलित नहीं है आंसर है option D पीट मिर्दा दिया गया है ये अरोनाचल परदेश में पीट मिर्दा भारत में मुक्यता केरल उत्राखंड एवं सुन्दर डेल्टा में पाया जाता है जबकि यहां पे दिया गया है अरोनाचल परदेश जो की सम्मिलित नहीं है बलकि माकी की जो option है वो सही है काली मिर्दा ये गुजरात में लाल मिर्दा तमिलनाडू में और जलोड मिर्दा ये पंजाब शितर में पाया जाते है आलमगीर नामा नामक ग्रंथ का संकलन निमलिखित में से किस के द्वारा किया गया है आंसर है इसका option B मुहम्मद काजिम के द्वारा औरंगजेब के साशन के पहले दस वर्सों के इतिहास का संकलन आलमगीर नामा के नाम से किया गया है स्वदेशी और बहिसकार पहली बार किस घटना के दोरान संघर्ज की वीधी के रूप में अपनाए गये थे आंसर है इसका option D बंगाल विभाजन के विरुध आंदोलन के दोरान भारत में कम्योनिस्ट पार्टी की अस्थापना किस वर्स हुई थी आंसर है option B उनीसो पचीस में देश की अर्थवेवस्था में परियटन के महत्तों के बारे में जन जागरुकता बढ़ानी के लिए हर साल पचीस जनवरी को राष्टिय परियटन दिवस मनाया जाता है वर्स 2020 में राष्टिय परियटन दिवस का विशय यनिकी थीम क्या था आंसर है option B ग्रामीन और सामुदाई केंद्रित परियटन इस वर्स गंतंत्र दिवस परेड में सेवाओं के बीच सर्वस्रेष्ट मार्चिंग दल के रूप में किसे चुना गया है आंसर है option A भारतिय नौ सेना को इस साल रक्षा मंत्राले के मुताबिक सेनाओं में भारतिय नौ सेना को सर्वस्रेष्ट मार्चिंग दल के रूप में चुना गया इसमें पॉपुलर 24 काटगरी में भारतिय वायू सेना पहले अस्थान पर रही वहीं गंतंत्र दिवस परेड में नौ मंत्रालेओं की जहांकी को भी सामिल किया गया था भारत एवं किस देश के मध्य मिताली एक्स्प्रेस ट्रेन प्रारम की गई है आंसर है option A भारत और बांगला देश के बीज भारत का सबसे पुर्वी देशांतर कौन सा है आंसर है option C 97 डिगरी 25 मिनट पुर्वी देशांतर भारत पूरी तरह से उत्तर पुर्वी गोलार्द में इस्थित है या 8 डिगरी 4 मिनट उत्तरी अक्षांस से लेकर 37 डिगरी 6 मिनट उत्तरी अक्षांस के बीच तथा 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशानतर से 97 डिग्री 25 मिनट देशानतर तक विस्तरित है चूने के पानी में CO2 यनि की कार्बन डायॉकसाइड गैस प्रवाहित करने पर प्राप्त अवक्षेप किस रंग का प्राप्त होता है आंसर है ओप्सन C, सफेद फेरस सलफेट क्रिश्टल में विद्दमान जल के अनुओ की संख्या कितनी होती है आंसर है ओप्सन D, साथ फेरस सलफेट के क्रिश्टल का रासाइनिक सुत्र जो होता है FeSO4 into 7H2O और यहाँ पर पूछा गया कि जल के अनुओ की संख्या कितनी, तो साथ भारत के परतेक नागरिक के कर्तव के अंतरगत, प्रकिर्तिक परियावरन का संख्या क्षन एवं सुधार सामील है आंसर है इसका ओप्सन A, अनुच्छिद 51 का क, अब यहाँ पे जो है कुछ इस्टूरेंट 48 का क क कर देते हैं लेकिन ध्यान में रखें कि 48 का कव भी जो दिया गया है वो है परियावरन का संरक्षन तथा संवर्धन और वन तथा वन जीव की रक्षा लेकिन 48 का कव यह निती निर्देशक तत्यों के अंतरगत है यहाँ पे पूछा गया है नागरी के कर्तब यानि की मौलिक कर्तब जो के 51 का क होगा आंसर निमलिखित में से कौन संविधान सभा का अध्यक्ष था? आंसर है ओप्सन C, राजेंदर प्रशाद, डॉक्टर राजेंदर प्रशाद संविधान सभा का अस्थाई अध्यक्ष था? हाल ही में संतावन में ज्यानपीट पुरसकार प्राप्त करता दामोदर मौ जो किस भाषा से शम्बंदित लेखक है? आंसर है ओप्सन B, कौंकणी भासा से? किस छेत्र में डॉक्टर कनक साहा को वर्श 2021 का सांती स्वरू भटनागर पुरसकार से सम्वानित किया गया? आंसर है ओप्सन D, भौतिकी विज्ञान में? रविन्द नाठ टाइगोर को किस वर्श साहित के छेत्र में नॉबल पुरसकार से सम्वानित किया गया? आंसर है ओप्सन B, 1913 में? भारत सरकार ने अनुसूची जाती के छात्रों के लिए उच गुनवत्ता वाली आवासिय स्कूली सिख्षा प्रदान करने है तू, किस योजना की सुरूआत की है? आंसर है ओप्सन A, स्रेष्ट योजना का अनुसूची जाती के छात्रों के लिए स्रेष्ट योजना सुरू की गई है, यह योजना छात्रों की गुनवत्ता पूर्ण आवासिय सिख्षा प्रदान करेगी, यह योजना समाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्राले द्वारा किन्यानवित की जाएगी लशिका यानि किलीम्प के संदर्व में निमलिखित में से कौन सा कथन सत्त्य है? आंसर है ओप्सन डी, दोनों सही है कि लशिका में लाल रुधिर कनिकाय यानि कि आरबी सी नहीं पाई जाती है, इसमें डबलूपी सी अधिक मात्रा में पाई जाती है संग लोग सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कारेकाल होता है आंसर है ओप्सन डी, छै वर्स का निमलिखित में से किसने प्रसिद पुस तक अडिस्कोर्स ओन पॉलिटिकल एकोनॉमी लिखी? आंसर है ओप्सन सी, रूसो ACI खेलों में स्वर्ण पदक विजेता रहे, डिंको सिंग जिसकी हाल ही में मृत्यू हुई है निमलिखित में से किस खेल से सम्बंधित थे? आंसर है ओप्सन बी, मुक्के बाजी से ACI खेल 1998 में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले मुक्के बाज डिंको सिंग का जून 2021 में निधन हो गया वे करीब 42 साल के थे, डिंको सिंग पिछले लंबे समय से या कृत के कैंसर से पीडित थे निमलिखित में से कौन सा अंतराष्ट्य योग दिवस 2021 की थीम है? या था? आंसर है ओप्सन C, कल्यान के लिए योग अंतराष्ट्य योग दिवस 2020 का थीम योगा 4, will, being यानि की कल्यान के लिए योग और अंतराष्टिय योग दिवस 2020 का अगर पूछा जाएगा तो योगा फोर हेल्थ योगा एट हॉम ब्लैक एन वाइट फोटोग्राफी में निमलिकित में से किस योगी का परियोग किया जाता है आंसर है ओप्सन सी सिल्वर ब्रोमाईट का भारत और चीन के बीच वर्स 2020 में कितने अरब डॉलर का दुईपक्षिय व्यापार हुआ आंसर है ओप्सने 125 अरब डॉलर का भारत और चीन के बीच बने तनाव का दुईपक्षिय व्यापार पर किसी भी तरह का असर नहीं देखा गया और वर्स 2021 में दोनों देशों का व्यापार 125 अरब डॉलर के रिकॉर्ड अस्तर पर पहुँच गया तो ये थे 50 कोश्चन्स का सेट विहार दरोगा एसाई मेंस के लिए तो वीडियो आपको कैसा लगा या फिर आपने कितना स्कोर किया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें पसंद आया तो लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें धन्यवाद